वेलकम दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra. आज के वीडियो के अंदर माननीय सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट बताने वाला हूं, जो होने वाला है हस्बैंड के फेवर में। यानी कि इस जजमेंट से हस्बैंड को आसानी से divorce मिल जाएगा और हस्बैंड यहाँ पे वाइफ को maintenance भी नहीं देगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है, पूरा वीडियो बिल्कुल अंत तक देखिए तभी पूरी जानकारी आपके समझ में आएगी। उससे पहले बता दूं, इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए। मेरे से अगर बात करना चाहते हैं, कोई भी लीगल प्रॉब्लम है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नंबर दिए गए हैं, अपॉइंटमेंट लेकर मेरे से बात कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ कि इस जजमेंट में ये बातें स्पष्ट की गई है कि अगर वाइफ हस्बैंड को बिना युक्तियुक्त कारण के अगर छोड़ के चली जाती है या फिर वो मायके चली जाती है तो यहाँ पे हस्बैंड को आसानी से divorce मिल जाएगा। यानी कि इसमें ये बातें स्पष्ट की गई है कि अगर वाइफ को दो वर्ष से ज़्यादा हो गए हैं, वो अगर बिना वजह हस्बैंड को छोड़ के गई है, हस्बैंड ने यहाँ पे पूरी कोशिश कर ली है उसको लाने की और फिर भी वो नहीं आ रही है, यहाँ पे हस्बैंड ने तमाम कोशिश की है फिर भी वो नहीं आ रही है, तो बिल्कुल यहाँ पे हस्बैंड को डिजर्शन के आधार पे divorce मिल जाएगा। यानी कि डिजर्शन के आधार पे उसको divorce मिल जाएगा और यहाँ पे कोई दिक्कत हस्बैंड को नहीं आएगी, आसानी से उसको divorce मिल जाएगा। केवल उसको ये साबित करना पड़ेगा कि यहाँ पे वाइफ है जो बिना वजह यहाँ पे उसको छोड़ के गई है, उसका यहाँ पे कोई कारण नहीं है, कोई उपयुक्त कारण वाइफ के पास में नहीं है, बिना वजह वो छोड़ के गई है। अगर वो डिजर्शन के आधार पे ये अप्लाई करता है यहाँ पे वाइफ को दो वर्ष से ज़्यादा हो गए हैं उसको छोड़े हुए, यानी कि हस्बैंड को छोड़े हुए, तो बिल्कुल यहाँ पे हस्बैंड को आसानी से divorce मिल जाएगा। तो ये बातें इस जजमेंट के अंदर स्पष्ट की गई है। अब यहाँ पे मैं ये भी क्लियर कर देता हूँ कि इस जजमेंट के थ्रू maintenance भी हस्बैंड वाइफ को नहीं देगा, यानी कि CRPC 125 में जो maintenance होता है वो maintenance हस्बैंड वाइफ को नहीं देगा। CRPC 125 में भी यही बात कही गई है कि अगर वाइफ बिना वजह, बिना युक्तियुक्त कारण के अगर हस्बैंड को छोड़ के गई है, उसको दो वर्ष से ज़्यादा हो गए हैं, तो वो maintenance की हकदार भी नहीं है, यानी कि उसको maintenance भी नहीं मिलना चाहिए। तो ये बात यहाँ पे स्पष्ट हो गई होगी कि जब से divorce का केस चलता है तब तक ये केस अंत होता है इस केस का, तब तक यहाँ पे कोई maintenance उसका नहीं बनेगा। और अगर बाद में divorce के बाद का अगर maintenance बना दिया जाता है तो यहाँ पे उसके ऊपर भी हस्बैंड रोक लगवा सकता है। हस्बैंड को ये करना पड़ेगा कि उसको हाई कोर्ट जाना पड़ेगा और ये वहाँ पे कारण देना पड़ेगा कि यहाँ पे बिना युक्तियुक्त कारण के वाइफ उसको छोड़ के गई है। तो यहाँ पे अगर उसका divorce के बाद का अगर maintenance बन जाता है तो उसके ऊपर हस्बैंड हाई कोर्ट जाके और उस जो maintenance है उसके ऊपर स्टे लगवा सकता है। तो ये पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी कि डिजर्शन के आधार पे हस्बैंड को आसानी से divorce भी मिलेगा और वो वाइफ को maintenance भी नहीं देगा। तो ये माननीय सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, Rohtash Singh VS Ramendri के नाम से है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी पूरी पीडीएफ, पूरी जानकारी दी गई है, वहाँ से आप इसको अच्छी तरह से रीड करके अगर आपका भी ऐसा ही केस बनता है तो बिल्कुल आप इस जजमेंट को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जजमेंट बहुत ही फायदेमंद साबित हो रहा है। मैंने भी अपने पास में आए हुए कई केसों में इस जजमेंट को यूज किया है मैंने, और फिर मेरे को ये फ़ायदा मिला है, इसलिए मैं आपके लिए ये दोबारा ये जजमेंट लेके आया हूँ, क्योंकि इसके ऊपर मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूँ, पर यहाँ पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट साबित हो रहा है। मैंने मेरे पास आए कई केसों में इस जजमेंट को मैं यूज किया हूँ तो बिल्कुल फ़ायदा मिला है। तो बिल्कुल आप इस जजमेंट को यूज़ कर सकते हैं अगर आपका भी ये सेम केस बनता है। तो पूरी जानकारी आपके समझ में आ गई होगी, तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए और लोगों को भी इस जानकारी का पता चल सके। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।